जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम आदित्य है और मैं आप लोगों के सामने आज क्लास 10 का एक नया टॉपिक विद्युत Electric लेकर आया हूँ। अगर आप क्लास 10 में पढ़ रहे हैं और आप पेपर देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्प करेगा बहुत ज़्यादा। रिवीजन का पर्पज से बना रहा हूँ, पूरा ncert पर पैटर्न है। तो चलिए हम देखते हैं विद्युत, ठीक है। सबसे वर्ड आता है कि विद्युत को देखिए, इसका मतलब होता है Electric, लेकिन Electric का जो पहला अक्षर है उसको नाम होता है ई, और हम यहाँ ई से बोलेंगे इलेक्ट्रॉन, ठीक है। सारा खेल इलेक्ट्रॉन का होता है, इलेक्ट्रॉन पर माइनस होता है। इसका जो मान होता है वो एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम, लेकिन यहाँ माइनस होता है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर क्या विद्युत Electric इलेक्ट्रॉन से क्या मतलब है। जैसे मान लीजिए कोई तार है, जरूरी नहीं कि कोई तार ही हो, दुनिया में बहुत सारी चीज़ हो सकती है, नहीं तो हम अगर बोलें कि केवल तार में ही विद्युत धारा जा सकती है तो नहीं, हर एक चीज़ में कोई भी, चाहे मेटल लीजिए चाहे कुछ भी, लोहा, मतलब सब कुछ, एक ऐसा चीज़ जिसमें और सभी चीज़ में, सभी चीज़ में इलेक्ट्रॉन होता है। कंडक्टर में दो, दो प्रकार के होते हैं धातु, एक चालक और एक अचालक। एक होता है इंसुलेटर और एक होता है कंडक्टर, आप जानते होंगे। तो जिसमें इलेक्ट्रॉन रहता है उसे क्या बोलते हैं, कंडक्टर, उसे बोलेंगे चालक। तो जिसमें इलेक्ट्रॉन रहता है या बोले जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होता है, अब जाहिर सी बात है जिसमें इलेक्ट्रॉन रहेगा उसमें विद्युत धारा मिलेगी हमको, तो वो कौन सा पदार्थ हो जाएगा, चालक। और जिसमें इलेक्ट्रॉन ही नहीं रहेगा, जैसे मान लीजिए मेरा मार्कर है, ये प्लास्टिक का है, अब इसमें इलेक्ट्रॉन नहीं है, इलेक्ट्रॉन नहीं है इसीलिए इसमें विद्युत धारा नहीं प्रवाहित होगी। मतलब जिसमें इलेक्ट्रॉन रहेगा उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी। अब आप हमारे शरीर को देखिए, क्या हमको लाइट मारती है ना, हम चालक हैं जी बिल्कुल, तो हमारे अंदर इलेक्ट्रॉन है, इसलिए हमारे अंदर जब कोई लाइट लगाया जाता है तो इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होने लगता है। और इलेक्ट्रॉन जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन थोड़ा सा भी आगे चलेगा, इलेक्ट्रॉन जैसे थोड़ा सा मूव करेगा, वैसे विद्युत धारा हमको मिल जाएगी। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर जी आवेश विद्युत का परिभाषा दे दीजिए। तो विद्युत धारा का जो परिभाषा होता है वो होता है आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। आवेश प्रवाह की दर को, यहाँ हम दर को, यहाँ हम दर को समय बोलते हैं। दर मतलब क्या होता है, समय, ठीक है, या दर बोले चाहे समय बोले चाहे टी बोले चाहे कुछ भी बोले, तो ये क्या होता है, ये सब समय ही होते हैं। हम क्या बोलेंगे, विद्युत धारा किसे कहते हैं, आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा बोलते हैं। इस आवेश का मात्रक होता है कूलाम। आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम होता है। और समय का मात्रक क्या होता है, सेकंड होता है। तो आई का जो मात्रक हो जाएगा कूलाम प्रति सेकंड, लेकिन इसको यह बोला नहीं जाता, इसका जो एसआई यूनिट होता है आई का, मतलब current का, विद्युत धारा का, वो होता है एम्पियर। I hope इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है।
अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर विद्युत धारा क्या ऑटोमेटिक जाएगा? नहीं, उसको कोई ढकेलने वाला होगा। अब जैसे मान लीजिए अब कोई भी चीज़ है इसे रुका हो तो जाहिर सी बात है वो आगे कब जाएगा, या तो उसके अंदर कोई इंटरनल फोर्स हो, या तो उसके अंदर कोई शक्ति हो, या तो उसको पीछे से कोई ढकेलेगा तभी तो वो आगे जाएगा जी। तो उसको ढकेलने के लिए आता है आपका विभव। क्या आता है? विभवांतर हम ले लेते हैं, चाहे विभव बोलिए और चाहे विभवांतर, लेकिन विभव और विभवांतर में अंतर है, ठीक है। तो आप हम समझ गए कि विद्युत धारा क्या होता है, आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। आवेश का मात्रक क्या होता है? कूलाम होता है, और समय का मात्रक सेकंड होता है, और आई का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है एम्पियर होता है। अब बात करते हैं कि सर आवेश को ढकेलने के लिए आता है विभव या विभवांतर। तो हम समझते हैं कि विभव और विभवांतर क्या होता है। विभव और विभवांतर, तो विभव बी बराबर होता है पहले डब्ल्यू बाई क्यू। ध्यान से सुने, बी बराबर क्या होता है? W by Q. अब विभव भी बराबर यही होता है, बी बराबर डब्ल्यू बाई क्यू, और विभवांतर भी यही होता है। तो सर अंतर क्या है? विभवांतर मतलब कि उन दो बिंदुओं का अंतर होता है, और विभव क्या होता है? अंतर नहीं होता है। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि विभवांतर की परिभाषा दीजिए, तो आप विभवांतर को कुछ इस तरीके से डिफाइन करेंगे, V A minus B B equal to W by Q. मतलब एक आवेश को अनंत से लाने पर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य विद्युत विभवांतर कहलाता है। क्या बोला? आवेश को लाने में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य विद्युत विभवांतर कहलाता है। और वही अगर कोई विभव पूछे तो विभव इक्वल टू क्या हो जाएगा? डब्ल्यू बाई क्यू। आवेश को लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है। तो डिफरेंस क्या है? यहाँ एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है, और यहाँ, यहाँ बिंदु एक स्थान से दूसरे स्थान तक यहाँ कोई क्राइटेरिया नहीं है। I hope इतनी बात समझ में आ गई। विभवांतर और विभव का जो मात्रक होता है वो होता है वोल्ट। क्या होता है? वोल्ट। और इसका भी मात्रक होता है वोल्ट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है कि सर जो हमारा विद्युत धारा बहती है उसके लिए क्या चाहिए, कहाँ बहती है? तो विद्युत धारा जब बहती है तो एक परिपथ में बहती है, लेकिन परिपथ होना कैसे चाहिए? परिपथ हमेशा बंद रहना चाहिए। परिपथ हमारा कैसा होना चाहिए? मान लीजिए कोई बल्ब है और यहाँ कोई बैटरी लगी है, ठीक है, ये माइनस ये प्लस। अब यह देखेंगे कि सर विद्युत धारा की दिशा किधर होती है। जैसे ये माइनस, इसे हम बोलेंगे ऋण टर्मिनल और इसे बोलते हैं धन टर्मिनल। तो हमारा जो विद्युत धारा की जो जाती है विद्युत धारा वो माइनस से प्लस की ओर जाती है, मतलब दिशा इधर होगी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं? परिपथ। तो परिपथ का कोई पूछे कि विद्युत परिपथ किसे कहते हैं, तो विद्युत परिपथ देखो किसे कहते हैं। जब जब विद्युत धारा एक बंद सतत पथ, सतत पथ, सतत मतलब क्या होता है? सतत मतलब होता है लगातार, एक बंद पथ में, पथ मतलब रास्ता, एक बंद रास्ते में लगातार विद्युत धारा का प्रवाह क्या कहलाता है? विद्युत परिपथ कहलाता है। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब चलिए हम आपको थोड़ा सा एक numerical ले लेते हैं। देखिए एक क्वेश्चन है, किसी विद्युत बल्ब के तंतु में 0.5 एम्पियर 10 मिनट तक प्रवाहित होती है। मतलब कोई तंतु है, ठीक है, कोई तंतु मतलब कोई तार है। क्वेश्चन अभी मैंने फार्मूला बताया, आई बराबर क्या होता है? आई बराबर होता है क्यू बाई टी। लेकिन यहाँ जो हम टी लेंगे वो हमेशा सेकंड में लेंगे, ठीक है। अब आप लोग बताएं, अगर हमारा समय मिनट में है, किसमें है? मिनट में, तो हम मिनट को किसमें लेंगे? सर सेकंड में लेंगे। अगर ये घंटे में हो, मतलब घंटे में हो, तो हम किसमें लेंगे? सेकंड में ही लेंगे। अब आपको ये पता होगा कि 10 मिनट है, समय हमारा कितना है? 10 मिनट, और 10 मिनट को हमें सेकंड में कैलकुलेट करना है, तो एक मिनट में 60 सेकंड होता है। भाई एक मिनट में 60 सेकंड, तो 2 सेकंड में 120 सेकंड, 3 मिनट में 180 सेकंड, 10 मिनट में, 10 मिनट में कितना होगा? 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका कितना आ जाएगा? 600 सेकंड। मतलब 10 मिनट में 600 सेकंड होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब Q का मान मुझे निकालना है, I का मान दिया है 0.5 एम्पियर और T का मान दिया है 600 सेकंड। Q का मान पूछा क्योंकि कह रहा आवेश का मान। आप इसको यही पकड़े और इसको आप गुणा कर दें तो Q इक्वल टू हो जाएगा I T। क्या हो जाएगा? I T। I का मान होता है एम्पियर मतलब 0.5 और T का मान दिया है आपका 600, ठीक है। अब देखो गुणा दशमलव में अगर कोई दिक्कत हो तो आप इस दशमलव को हटा के, दशमलव के एक अंक था तो एक जीरो नीचे कर दो और एक जीरो से एक जीरो काट दो, छह पंचे तीस, एक जीरो लगा दो, ये हो गया कूलाम, ये हमारा आंसर हो गया। अभी अब हम देखते हैं जो हमने आपको विद्युत परिपथ बनाया, जैसे मान लीजिए परिपथ मेरा अभी ऐसे बनाया, यहाँ एक बल्ब है और यहाँ पे एक बैटरी है और यहाँ हम एक कुंजी लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? कुंजी। ये रहा मेरा कुंजी और यहाँ पे मैं एक ए लिख रहा लिख ले रहा हूँ। अब इसका मतलब हम आपको समझा दे रहे हैं, ध्यान से सुने। मान लीजिए ये माइनस है, ये प्लस है, विद्युत धारा इधर से इधर जा रही है और बैटरी हमारी जल रही है। नियम होता है कि जितनी विद्युत धारा जानी चाहिए उतनी धारा आनी चाहिए। अब इसी कारण हमारा दो तार होते हैं, इसी कारण हमारे दो तार होते हैं। अगर भाई इलेक्ट्रॉन जाना, अगर इलेक्ट्रॉन जाना, जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो क्यों दो तार की आवश्यकता पड़ी? तो दो तार की आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि एक से इलेक्ट्रॉन जाता है और दूसरे से इलेक्ट्रॉन चला आता है, ठीक है, इसलिए दो तार की हमें जरूरत पड़ती है।
अब देखिए इलेक्ट्रॉन गया, यहाँ से विद्युत धारा प्रवाहित हुआ, मान लीजिए आई। सर ये ए क्या होता है? ए होता है एमीटर। ए क्या होता है? एमीटर। एमीटर का काम क्या होता है? एमीटर जो है वो विद्युत धारा को मापता है। अब क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे कि विद्युत धारा को किसमें नापा जाता है, तो एमीटर से नापा जाता है। विद्युत धारा को किससे नापा जाता है? एमीटर को। अब एमीटर को परिपथ में किस क्रम में लगाया जाता है, तो ध्यान सुने, अगर एक ही तार है, अगर एक तार है तो उसे हम बोलते हैं श्रेणी क्रम। यहाँ एक का तार है भैया, अगर हम इस तार को ऐसे पकड़ के खींच दें, इस तार को ऐसे हम खींच दें तो एक ही तार है ना जी। देखो अगर इसे खींच दें तो एक ही तार है ना, हाँ। लेकिन आप जरा ध्यान से देखिए, हमारा यहाँ लाइट जली हुई है, यहाँ पे लाइट जली हुई है। अब ये धारा यहाँ से जाएगी, यहाँ से चली आएगी, मतलब धारा कहीं कंफ्यूज नहीं हुई। तो धारा जहाँ कंफ्यूज ना हो उसे बोलते हैं हम श्रेणी क्रम। तो हम ये कह सकते हैं कि एमीटर को परिपथ में हम श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। आई होप कितनी बात क्लियर हो गई। सर ये क्या होता है? ये होता है कुंजी। ये क्या होती है? कुंजी, ठीक है। अब ये कुंजी काम करता है। कभी-कभी कुंजी ऐसे लिखा होता है और कभी-कभी ऐसे लिखा होता है। तो इसका मतलब कुंजी मतलब वो पलक जो आप दबाते हैं इसे, उसी को कहते हैं पलग। तो पलग ये इंग्लिश वर्ड है, पलग मतलब होता है कुंजी, ठीक है, या स्विच बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि कुंजी बंद है, कुंजी बंद है। अब भाई ये बताओ, जब कुंजी बंद होगी, जैसे अगर मैं आपसे कह दूं ये कुंजी बंद है और ये कुंजी खुली है, इसे बोलेंगे कुंजी खुली है और इसे कुंजी बंद है। लेकिन आपसे कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा कि इसको ये हो गया है। अब मैं आपसे क्वेश्चन ऐसे दे देता हूँ, जैसे मान लीजिए ये हमारा कोई बल्ब है, ठीक है, इसे मान लीजिए बल्ब है और यहाँ पे एक बैटरी है और यहाँ पे मैंने एक प्लग लगा दिया, ठीक है, कुंजी लगा दिया के। अब मैं आपसे कह दूं क्या यह बल्ब, जैसे मैं इसको यहाँ, चलो यहाँ जोड़ देता हूँ, यहाँ मैं कर देता हूँ, यहाँ पे प्लग लगा दिया, ठीक है। अब जब तक धारा यहाँ जाएगी नहीं तब तक ये बल्ब मेरा जलेगा नहीं। अब मैं आपसे कह दूं यह पलक खुली हुई है कि बंद है, तो आप बोलेंगे सर खुली हुई है। अब मैं कह दूं बंद है, जी बंद है। तो अब क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा, जब कुंजी खुली रहेगी, ऐसे के है, जब कुंजी खुली रहेगी तो क्या यह बल्ब जलेगा? तो आप बोलेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि सर विद्युत धारा को यहाँ जाना चाहिए और ये धारा को जाने ही नहीं देगा, तो हमारा बल्ब नहीं जलेगा। तो इससे हम ये कह सकते हैं जब हमारी कुंजी खुली रहती है तो बल्ब लाइट नहीं जाता है, ठीक है। और अगर मैं कुंजी को बंद कर दूं, मतलब पलक को मैंने इसे बंद कर दिया, तो देखो सर्किट कंप्लीट हो गई। अब विद्युत धारा इसे नाचते हुए इधर चलाएगा तो लाइट हमारा जल जाएगा।
अब ये कह सकता हूँ जब मेरा प्लग बंद रहेगा, जब स्विच मेरा बंद रहता है तब लाइट मेरा जल जाता है, और जब खुला रहता है तो लाइट नहीं जलती है। समझ में आ गया? ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक चलते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि 12 वोल्ट, अब जैसा हम बोलेंगे विभवांतर, ये किसका मान है वोल्ट, ये होता है भैया बी का मान 12 वोल्ट, ठीक है, के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश, वो किसका मान होता है, क्यू का, क्योंकि आवेश कूलाम किसका मात्रक होता है, आवेश का, तो क्यू इक्वल टू हो गया दो कूलाम, ठीक है। कह रहा है को ले जाने में किया गया कार्य बताओ, तो बी का फार्मूला क्या होता है, तो बी बराबर होता है डब्ल्यू बाई क्यू होता है। बहुत सिंपल गुरुजी। अब डब्ल्यू को यहाँ पकड़ेंगे और बी का गुणा कर देंगे तो डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी क्यू हो जाएगा। बहुत सिंपल सी चीज। अब देखो बी का मान दिया है, बी का मान क्या दिया है, बारह हो गया, सिंपल सी चीज है। और क्यू का मान दिया है दो हो गया, बारह दूनी चौबीस, खत्म कहानी। डब्ल्यू का मान आ गया चौबीस, लेकिन अब डब्ल्यू का मात्रक क्या होता है, तो डब्ल्यू का मात्रक क्या होता है, जूल होता है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई, ये हो गया मेरा आंसर हो गया। अब चलिए हम आपको कुछ और बताते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि इन सब का प्रतीक क्या होता है, ठीक है। बहुत पूछ लेता है एक नंबर के इसका प्रतीक क्या होता है, तो विद्युत सेल का प्रतीक क्या होता है, इसका प्रतीक होता है ये, इसे क्या बोलते हैं, विद्युत सेल। ये होता है प्लस और ये होता है माइनस होता है। सर बैटरी का संयोजन कैसे करते हैं, तो बैटरी का संयोजन इसी क्रम को हम बढ़ा देते हैं, जैसे ऐसे है, फिर एक छोटा सा, फिर एक बड़े टर्मिनल से जुड़ता है, धन ऋण, फिर ये छोटा, फिर जाके बड़े से जुड़ता है, फिर छोटा, ऐसे ऐसे जुड़ता चला जाता है। तो इसको हम बोलते हैं बैटरी का संयोजन बोलते हैं। ये हो गया प्लस, ये हो गया माइनस, प्लस माइनस जोड़ देते हैं। खुली कुंजी क्या होता है, अभी जस्ट मैंने बताया, इसे बोलते हैं खुली कुंजी और इसे बोलते हैं बंद कुंजी जब बीच में डॉट लगा दें। तार संधि क्या होता है, संधि मतलब होता है जोड़ा, मतलब कि तार संधि कह रहा है तो मतलब तार को जोड़ना। अब भाई एक तार को मैंने यहाँ जोड़ दिया, एक तार को यहाँ जोड़ दिया, एक तार को यहाँ जोड़ दिया, मतलब जहाँ ऐसा बिंदु जहाँ से दो या दो से ज्यादा तार एक दूसरे को कनेक्ट कर रहे हैं उसे बोलते हैं तार संधि कहते हैं। फिर कह रहा प्रतिरोध, आप लोग इससे तो वाकिफ होंगे, इसे बोलते हैं रेजिस्टेंस, इसे बोलते हैं प्रतिरोध। एमीटर क्या होता है, अभी मैंने जस्ट बताया एमीटर क्या होता है, ए से एमीटर होता है। और एमीटर को हम किस क्रम में लगाते हैं, श्रेणी क्रम में, इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा। ये हो गया प्लस और ये हो गया माइनस। क्वेश्चन पूछेगा कि एमीटर क्या होता है, तो एमीटर विद्युत धारा का मापने का यंत्र होता है। एमीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ते हैं, तो एमीटर को परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। और वोल्ट मीटर क्या होता है, वोल्ट मीटर भैया विभवांतर को नापेगा, ये हो गया प्लस और ये हो गया माइनस। फिर क्वेश्चन पूछेगा कि वोल्ट को किस में नापा जाता है, तो वोल्ट को किससे नापा जाता है, वोल्ट मीटर से।
परिपथ में वोल्ट मीटर को किस क्रम में लगाते हैं, तो इसको हम लगाते हैं समांतर क्रम में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये हो गया समांतर क्रम और ये हो गया श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम। अब एक बार आप लोग फिर से बोले कि परिपथ में एमीटर को किस क्रम में लगाते हैं, श्रेणी क्रम, और परिपथ में वोल्ट मीटर को किस क्रम में लगाते हैं, समांतर क्रम। वोल्ट मीटर को वोल्ट से नापा जाता है और विद्युत धारा को किसमें नापा, किसमें नापा जाता है, एमीटर से। आई होप कितनी बात क्लियर हो गई। फिर एक आता है तार क्रॉसिंग क्या होती है, तार क्रॉसिंग। तार क्रॉस मतलब ये होता है जैसे मान लीजिए कोई तार गया और एक तार आया और इसको इसे क्रॉस कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ये में तार है और ऐसा नघा के ले गया, मतलब ये तार इस तार को कभी टच नहीं करेगा। अब जब टच नहीं करेगा तो इसका विद्युत धारा इसमें नहीं जाएगा। तो ये बताता है ये तार क्रॉसिंग का है, मतलब इसकी धारा इसमें नहीं जाएगी। ठीक है, चलो आपको नेक्स्ट टॉपिक देखिए, ये टॉपिक है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको हाईलाइट कर लें। कह रहा हूँ ओम का नियम क्या होता है, तो ओम का नियम चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए ओम ने कहा कि समान ताप पर, क्या समान ताप पर, ये नहीं है कि आप कभी 20 डिग्री कर दीजिए और कभी 40 डिग्री कर दीजिए, इसका मतलब नहीं। जो ताप होना चाहिए समान होना चाहिए सभी जगह। उन्होंने कहा समान ताप पर किन्हीं परिपथ में दो बिंदुओं के सिरों के, दो सिरों के बीच, दो सिरों के बीच लगाया गया विभवांतर, इन सिरों, दो सिरों पर लगाया गया विभवांतर बी, और उस परिपथ में बहने वाली धारा आई, उस परिपथ में बहने बहने वाली धारा आई एक दूसरे के समानुपाती होते हैं, या बोले एक दूसरे के अनुक्रमानुपाती होते हैं। फिर से बोलो, सामान्य ताप पर परिपथ किन्हीं दो बिंदुओं पर लगने वाला विभवांतर और उस परिपथ में बहने वाली धारा एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर हम बी बढ़ाएं तो आई बढ़ेगा, अगर बी घटाएं तो आई घट घटेगा। अब सर जी कैसे, तो चलो हम आपको बताते हैं। अभी मैं आपको जस्ट बताया था कि विद्युत धारा क्या होती है, आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा बोलते हैं। लेकिन जब वो धारा मिलती है हमको विद्युत धारा, तो सर आवेश को ढकेलता कौन है, ढकेलता कौन है, विभव। अब विभव जितना तेज ढकेलेगा विद्युत धारा हमको उतना तेज मिलेगा, और विद्युत धारा जितना स्लो स्लो ढकेलेगा विद्युत धारा हमको कम मिलेगा। अब जइया हमको जैसा हम हैं, अगर कोई हमको तेज ढकेल रहा है तो हम बहुत तेज चले जाएंगे, अगर कोई स्लो ढकेल रहा है तो ऐसे ऐसे जाएंगे, ऐसे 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 जाएंगे। मतलब ये किस पे डिपेंड किया, हमारा जो बी होता है वो आई पे डिपेंड करेगा। अगर ये बी बहुत तगड़ा होगा तो आई हमको बहुत तगड़ा मिलेगा। बी का आप लोगों का जो घरों में होता है वो ज़्यादा ज़्यादा 220 वोल्ट आता है, ठीक है, क्योंकि 220 वोल्ट में हमारा जो धारा होता है वो नॉर्मल चला जाता है। लेकिन अगर यही 440 वोल्ट लगा दें, 1000 वोल्ट लगा दें, तो धाए से टीवी उवी धाए से उड़ जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये इतना स्पीड हो जाएगा धारा कि कोई चीज़ कंफ्यूज हो जाएगा, पता लगे टीवी उविया उड़े लिया दिया उड़ जाएगा, है ना।
और एक चीज और देखें, हम लोग कभी-कभी गांव में कहते हैं कि हे लाइट आ गई, तो लाइट में एक्चुअली में उस तार में आता क्या है, धारा आता है, इलेक्ट्रॉन आता है? नहीं, इलेक्ट्रॉन पहले से ही मौजूद रहता है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको सही बताया, मैं आपको बताया हूँ कि हर एक चीज़, चाहे तार हो चाहे लोहा हो, जिसमें हर चीज़ में इलेक्ट्रॉन होता है, केवल चालक में, अचालक में नहीं। सभी चीज़ में इलेक्ट्रॉन भरे हैं, उस तार में भी इलेक्ट्रॉन ऑटो लाइट कट जाती है तभी भी इलेक्ट्रॉन भरा रहता है। फर्क इतना है, उसको अगर कोई ढकेलेगा तभी विद्युत धारा हमको मिलेगा। तो जैसे कहते हैं लाइट आ गई, एक्चुअली में लाइट कौन आया, बोल्ट आता है, और बोल्ट आता है इलेक्ट्रॉन को ढकेलता है, विद्युत धारा हमको मिल जाता है। ठीक है, तो ओम के नियम क्या बोले, ओम ने सिद्ध कर दिया कि बी प्रोपोर्शनल आई, बी बढ़ेगा तो आई बढ़ेगा। इसका एक ग्राफ बना दे आपको, ये हो गया बी और ये हो गया आई, तो इसका जो ग्राफ बनता है कुछ ऐसे होता है। इसका मतलब ये हुआ कि आ, देखो पहले आई बहुत छोटा है तो बी भी बहुत छोटा है, इधर जाएंगे बी बढ़ेगा, इधर जाएगा तो आई बढ़ेगा। अब मैं आई को ले लिया, थोड़ा इतना ले लिया, इतना बड़ा का ले लिया, तो देखो बी भी हमको इतना बड़ा का मिल गया है ना। अब मैं कह दिया आई हमको इतना बड़ा ले लिया, जाओ इतना बड़ा ले लिए, तो आई हमको हो इतना बड़ा मिल गया है ना। अब मैं आई को इतना बड़ा कर दूं तो देखो हमको बी भी इतना बड़ा मिल गया। इसका मतलब ग्राफ समझने में आ गया सर, अगर आई बड़ा का होगा तो बी बड़ा होगा, है ना। ये हो गया ओम के नियम के अनुसार कि बी प्रोपोर्शनल आई होता है, ये बी ओ आई का ग्राफ हो गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब हम सिद्ध करते हैं कि ओम ने क्या किया कि अब इस कांस्टेंट को हटाया, तो जब कांस्टेंट हटता है बाबू, सॉरी, जब यहाँ प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटता है तो एक कांस्टेंट आता है, तो बी बराबर ये कांस्टेंट आता है आर, और यहाँ क्या हो गया आई। इस आर को बोलते हैं रेजिस्टेंस या प्रतिरोध, इसे क्या बोलते हैं, प्रतिरोध बोलते हैं। और इसी प्रतिरोध को ओम ने इसी का स्टडी करते चले गए कि अब ये प्रतिरोध क्या होता है। अच्छा कोई बोले प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो आर इक्वल टू क्या होगा, इसको यहीं पकड़ेंगे, आर को उठा के अगर फेंकेंगे तो कहाँ गिरेगा, नीचे गिरेगा, तो बी बराबर बी बाई आई हो गया, ये प्रतिरोध हो गया। ठीक है, अब हम देखते हैं कि ये जो प्रतिरोध क्या होता है गुरुजी, ये रेजिस्टेंस क्या होता है। ठीक है, तो प्रतिरोध, प्रतिरोध देखो क्या होता है। प्रतिरोध मतलब होता है रुकावट। प्रतिरोध मतलब क्या होता है, रुकावट। जैसे ये परिपथ है, हमारा परिपथ है, अब इसमें एक रेजिस्टेंस आ गया। सर जी ये क्या होता है, ये मान लीजिए ए है, ये मान लीजिए बी है, यह बैटरी था और यहाँ बी ए था या बी बी था, बहने वाली धारा आई थी ओम के नियम के अनुसार। ठीक है, अब ये प्रतिरोध करता क्या है? ये विद्युत धारा को रोकता है। अब भाई जैसे कोई आगे बढ़ता है तो रोकने वाले हजार होते हैं, जरूर पैदा हो जाएंगे आपको रोकने के लिए, आपको डिस्टर्ब करने के लिए। तो प्रतिरोध क्या होता है? विद्युत धारा को रोकना ही क्या कहलाता है? प्रतिरोध कहलाता है। क्या बोला? विद्युत धारा को रोकना ही क्या कहलाता है? प्रतिरोध कहलाता है। समझ गए जी सर। अब प्रतिरोध का जो मात्रक होता है ओम होता है। हाई वाला ओम नहीं, ये वाला ओम नहीं, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, मतलब ओम ऐसे होता है, ठीक है। अगर आपको ना बनाने आए तो आप ऐसे भी लिख दें, कोई दिक्कत नहीं है, ओम लिख दें, ठीक है। प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम होता है। अब इस भाई साहब जो क्या नाम थे, ओम भाई साहब थे, उन्होंने क्या किया, इस आर का स्टडी किया और कहा कि हम इस आर को कितने क्रम में लगाएं कि हमारा बिजली कम से कम गिरे, क्योंकि जो भाई अगर प्रतिरोध ज़्यादा रहेगा तो विद्युत धारा ज़्यादा खाएगा, और विद्युत धारा ज़्यादा खाएगा तो बिजली ज़्यादा गिरेगी, आपके घर में पैसा ज़्यादा लगेगा। तो इन्होंने इसका स्टडी किया, कहा कि हम इस आर को ऐसे कितने क्रम में रख सकते हैं कि बिजली हमारा कम गिरे, ठीक है। तो उन्होंने इस परिपथ में आर को दो भागों में सजा दिया, आर को दो भागों में सजा दिया। एक होता है श्रेणी क्रम और एक होता है समांतर क्रम। अब ये गुरुजी श्रेणी क्रम क्या होता है, समांतर क्रम क्या होता है? श्रेणी क्रम मतलब कि इसमें ज्यादा तार का झमेला नहीं होता, इसमें एक के तार होते हैं, ध्यान से सुनो, एक तार हम शॉर्टकट के लिए बोल दे रहे हैं एक तार। अब एक तार मतलब एक का तार नहीं होता, समझना। और इस समांतर क्रम मतलब होते हैं दो से ज्यादा तार, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको फिगर समझाऊं, ये कुछ ऐसे है और ये है। अगर मैं इस तार को ऐसे खोल दूं तो देखो एक के तार है ना, तो ये कौन सा क्रम होगा, श्रेणी क्रम होगा। मान लीजिए ये आर वन है, ये are to, ये आर थ्री. श्रेणी क्रम का जो फार्मूला होता है तुल्य प्रतिरोध आर इक्वल टू होता है R one plus R two और प्लस आर थ्री. ये श्रेणी क्रम का फार्मूला हो गया तुल्य प्रतिरोध का। अब वहीं अगर हम समांतर क्रम की बात करें तो समांतर क्रम का फार्मूला कैसे होता है भैया, कुछ तार ऐसे होता है, ध्यान से सुने। हमारा जो विद्युत धारा गया आई, ये हो गया विभवांतर वोल्ट बी था, इसमें है आर वन, इसमें है are to, इसमें है आर थ्री. श्रेणी क्रम जहां धारा कंफ्यूज ना हो, धारा चली जाए आसानी से, और समांतर क्रम जिसमें धारा कंफ्यूज हो जाए। अब आप ही हैं, आपके सामने एक रास्ता है जाने के लिए तो आप बहुत आराम से चले जाएंगे, और वहीं अगर चार पांच रास्ता गली हो तो आप कंफ्यूज किस गली में जाएं, किस गली में मिलेगा या मिलेगी, है ना, तो आप ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है।
तो आप यहाँ जाए, जैसे आई पहुंचा, अब वो कंफ्यूज हो गया, भैया इधर जाएं कि ऐसे जाएं कि ऐसे जाएं। तो जहां धारा कंफ्यूज हो जाता है वो कौन सा क्रम हो गया, समांतर क्रम हो गया। कोई दिक्कत नहीं है गुरुजी। तो इसका फार्मूला होता है एक बटे आर इक्वल टू एक बटे आर वन, एक प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री. आय हाय, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन्होंने तो देख लिया, खोज दिया कि हम इस प्रतिरोध को दो क्रम में सजा सकते हैं, एक श्रेणी क्रम और एक समांतर क्रम। अब मैंने क्या बोला, जो जिसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा बिजली ज़्यादा खाएगी, क्योंकि प्रतिरोध अगर ज़्यादा होगा मतलब वो मजबूत है तो ज़्यादा बिजली खाएगी, ज़्यादा विद्युत धारा को रोकेगा। और अगर प्रतिरोध कम है, प्रतिरोध हवा अगर कम है बाबू, तो विद्युत धारा को कम रोकेगा, मतलब हमारा बिजली कम गिरेगा। तो अब ये देखते हैं इनके प्रैक्टिकल के अनुसार से कि हमारे घर में जो वायरिंग वायरिंग होती है वो किस क्रम में लगाया जाता है। मान लीजिए इसको दो ले लिए, इसको दो और इसको दो, तीन प्रतिरोध हैं दो दो एम्पियर के, ठीक है। और यहाँ भी मैंने ले लिया कि तीन प्रतिरोध थे दो दो एम्पियर के। अब हम इससे आपको ये बताना चाहते हैं कि परिपथ में जो हम प्रतिरोधों को जोड़ेंगे या हमारे घरों की जो वायरिंग होती है वो किस क्रम में लगाया जाता है, ठीक है। अब इसका तुल्य प्रतिरोध कितना होगा, आर बराबर दो प्लस दो प्लस दो, दो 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 चार दो छः, छः ओम हो गया, ठीक है। अब अगर हम इसका करें तो ये क्या होगा, सिंपल सी चीज़ क्या हो जाएगा, एक बटा दो प्लस एक बटा दो प्लस एक बटा दो, लासापा सबका सेम है तो तीन बटा दो हो जाएगा। अब उल्टा करेंगे देखो एक बटा आर, तो आर को जब हम उल्टा करेंगे तो आर इक्वल टू हो जाएगा, ये भी उल्टा कर देंगे तो ये हो जाएगा दो बटा तीन हो जाएगा। मतलब ये जीरो दशमलव कुछ कुछ करके आएगा, जीरो दशमलव छः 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 करके आएगा, यही तो आएगा। अब आप बताएं, हमने तीन ओम मतलब तीन प्रतिरोध लिया था दो दो ओम को सेम प्रकार का, एक को हमने समांतर क्रम में लगाया और एक को हमने श्रेणी क्रम में लगाया। अब मैंने देखा यार कि श्रेणी क्रम में लगाने पर हमारा प्रतिरोध हाई है, ठीक है, और उसी को अगर हम समांतर क्रम में लगा दें तो हमारा प्रतिरोध कम है। अब क्वेश्चन में आपसे कभी-कभी पूछेगा कि घरों में वायरिंग किस प्रकार से लगाते हैं, तो किस में लगाएंगे आप, समांतर क्रम में लगाएंगे। क्यों? क्योंकि प्रतिरोध हमको कम मिलेगा तो बिजली हमको कम मिलेगी, कम कटेगी, है ना। और अगर प्रतिरोध ज़्यादा होगा तो बिजली हमारा ज़्यादा गिरेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लेगा कि मान लीजिए तीन ओम को प्रतिरोधों को हम किस प्रकार सजाएं या चार ओम के प्रतिरोधों को हम किस प्रकार सजाएं कि प्रतिरोध कम से कम मिले। अब प्रतिरोध अगर हमको कम करना है तो हम समांतर क्रम लेंगे। फिर क्वेश्चन पूछेगा कि तीन, तीन प्रतिरोधों को हम किस क्रम में जोड़ें कि बहुत ज़्यादा प्रतिरोध मिले, तो किस क्रम में जोड़ेंगे, श्रेणी क्रम में। I hope कितनी बात क्लियर हो गई।
देखिए श्रेणी क्रम का जो फार्मूला होता है R equal to R one plus R two plus R three. Sir आप तो इसके बारे में पोस्टमार्टम कर दिए, लेकिन ये आया कैसे जरा हमको ये बता दीजिए। तो चलिए सिद्ध कर देते हैं, दो ये लाइन का क्वेश्चन है। आप मान लेंगे कि ऐसे हमारा तीन प्रतिरोध है R one, R two, R three एक दूसरे से कनेक्ट है। इन सबका जो विभवांतर है बी और इसमें बहने वाली धारा आई है, कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान से सुने, ये एक प्रतिरोध अगले प्रतिरोध से जुड़ा हुआ, फिर ये प्रतिरोध अगले प्रतिरोध से जुड़ा हुआ है, तो हर एक बिंदु पर, हर एक प्रतिरोध पर इसका विभवांतर अलग अलग होगा, B one, B two, B three, ठीक है। अब देखो इन सबका विभवांतर क्या है, बी, सबका विभवांतर क्या है, बी। ये विभवांतर तीन विभवांतर में टूट गया, B one plus B two plus B three, ठीक है। अब मैं अगर पूछूं कि यहाँ पे ध्यान से सुनो, आई हमारा यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे जाएगा, तो आई कभी कंफ्यूज नहीं होगा। देखो आई तो सीधा चला गया ना, क्योंकि एक तार है, यहाँ से जाएगा सीधा चला होगा, खाना खा के भाग जाएगा, कहीं कंफ्यूज ही नहीं होगा। तो आई तो सभी जगह सेम हो गया, लो यहाँ भी आई सभी जगह आई। वो अगर मैं बी वन की वैल्यू पूछूं तो बी वन इक्वल टू क्या होता है, I R, लेकिन बी वन मतलब यहाँ पे आर वन है और आई सब में सेम है। अगर मैं पूछूं बी टू तो यहाँ हो जाएगा I R two, B three ये हो जाएगा I R three, ठीक है। और तुल्य विभव क्या हो जाएगा, सबका विभव B equal to I R. अगर सबका तुल्य प्रतिरोध आर ले लूं और सबका तुल्य विभव बी ले लूं तो बी इक्वल टू क्या होता है, I R. तुल्य विभव में ले लिया I R, B one हो गया I R one, I R two plus I R three. देखो आई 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 सब में सेम है, तो इसको मैंने कॉमन लेके काट दिया, तो आर इक्वल टू हो गया बाबू R one plus R two plus R three, ये हमारा हो गया, सिद्ध हो गया, कोई दिक्कत नहीं है गुरुजी। कितना देखो छोटा हो गया ना। अब हम लेते हैं समांतर क्रम का। देखो ये है समांतर क्रम। समांतर क्रम का फार्मूला क्या होता है, एक बटे आर इक्वल टू एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री. क्या सर जी तीन तक होता है? नहीं बाबू, जितना प्रतिरोध हो सबको इसे जोड़ते चले जाओ समांतर क्रम में, ठीक है। ये फार्मूला आया कैसे, चलो वो भी देखते हैं, सिद्ध करते हैं। देखिए धारा हमारा इधर आया, ठीक, यहाँ आया। अब जब यहाँ आई आ गया, अब यहाँ पे वो डिस्ट्रीब्यूट होना शुरू कर देगा, कंफ्यूज हो जाएगा, मैं जाऊं कैसे। तो कहेगा ठीक है, आधा तुम इसमें चले जाओ, आधा इसमें चले जाओ, आधा इसमें चले जाओ। इसमें मान लो I one आया, इसमें, इसमें मैं I one भेजता हूँ, I one, इसमें आई टू, इसमें I three भेज दिया, कोई दिक्कत नहीं है।
इस सभी का विभवांतर बी है और यहाँ पे भी बी है, तो बी सब जगह सेम है क्योंकि एक पॉइंट है तो बी सेम रहता है, ठीक है। और अगर अलग अलग पॉइंट जोड़ा गया होता तो वहाँ विभवांतर अलग अलग होता, क्योंकि विभवांतर का फार्मूला क्या है, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, तो यहाँ दुई बिंदु तक तो विभवांतर सेम रहेगा। और वहां पे क्या था, अलग अलग बिंदु था, इसलिए उसका विभवांतर अलग, इसका विभवांतर अलग, उसका विभवांतर अलग। अब यहाँ पे कंफ्यूज कौन हुआ, आई। अब मैं जैसे कह दूं बाबू कि इसमें 10 एम्पेयर की धारा जा रही थी, दो इसमें चला गया, दो इसमें चला गया, छः इसमें चला गया, तो आप इसे तो बोलेंगे 10 बराबर होएगा दो इसमें प्लस दो इसमें प्लस छः इसमें, तभी तो 10 10 बराबर आएगा। तो अब मैं बोलूँगा कि जो हमारा आई है वो तीन भागों में टूट गया है, किसमें, I one, I to और I three, इसमें टूट चुका है। अब हम अगर हम I one की वैल्यू पूछें, I one की वैल्यू, तो जरा आप बताओ बी बराबर क्या होता है, बी बराबर होता है I R, तो I equal to क्या होगा बाबू, बी बाई are होगा, यही तो होगा। जी सर बिल्कुल होगा। अब मैं अगर मैं पूछूं कि I one equal to क्या होगा, तो बोलेंगे बी बटे आर वन। यहाँ पे वी आई वन की वैल्यू क्या होगी, बी बटे आर वन होगा, लेकिन जो बी है वो सभी जगह सेम है। अब आई टू की वैल्यू अगर पूछे तो क्या होगा, बी बटे are to, और I three की वैल्यू पूछे तो क्या होगा, बी बटे आर थ्री होगा। इस समस्त का अगर मैं पूछूं आई बराबर क्या होगा, तो बी बटे आर इक्विवेलेंट यहाँ ले लो, तुल्य प्रतिरोध और तुल्य विभव, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सर। यहाँ लिखेंगे बी बराबर I R equivalent equal to I one की वैल्यू क्या है, बी बटे आर वन, बी बटे are two plus B बटे R three. B B B B सब जगह सेम है ना, तो इस बी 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 को काट देंगे, बी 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 को, तो हमारा जो फार्मूला हो गया वो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू एक बटा आर वन प्लस एक बटा are two plus एक बटा आर थ्री, ये हमारा फार्मूला हो गया। अब कोई अगर कह दे कि श्रेणी क्रम में विभव और धारा में क्या सेम होता है, तो श्रेणी क्रम में विभव सब जगह अलग अलग था और यहाँ पे समांतर क्रम में जो विभव वो क्या है, सेम है, यही कंडीशन अलग है। आप लोग कोई अगर पूछे कि समांतर क्रम श्रेणी क्रम में आप क्या डिफिनेशन देंगे, कि क्या समांतर है, तो आप बोल देंगे कि श्रेणी क्रम में जो विभव था वो अलग अलग होता था और समांतर क्रम में जो विभव हो वो सेम होता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अब हम आपको समांतर क्रम बता दिए और श्रेणी क्रम बता दिए। सर इस पे अगर क्वेश्चन करवा देते ना तो बहुत मजा आ जाता सर जी, चलो वो करा देते। पहले श्रेणी क्रम का, श्रेणी क्रम तो बहुत आसान होता है यार, एक तार होता है, चलो वो भी बता देते।
टिडिक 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 कुच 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 टिडिक टिडिक टिडिक, ऐसे मान लो यहाँ पे एक बिंदु है, यहाँ पे एक बिंदु है, यहाँ मान लिया दो दो दो। मैं इसका पूछूं तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, तो सर जी तुल्य प्रतिरोध तो जोड़ डालेंगे क्योंकि श्रेणी क्रम में है। दो प्लस दो प्लस दो कितना आ जाएगा, छः ओम, आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी बात है। ये तो अभी आपको अठन्निया वाली टाफी है, टेंशन मत लो। ये दो, ये दो, ये दो, ये दो, हम दो हमारे दो, है ना। अगर मैं पूछ लूं कि इसका तुल्य प्रतिरोध कितना आएगा, तो मैंने क्या बोला था, आप धारा भेजिए, धारा जाएगी आराम से घूम खाते हुए खाना पीते हुए चली आएगी। क्या धारा कभी कंफ्यूज हुई? नहीं गुरुजी। तो कौन सा क्रम? श्रेणी क्रम। क्या होगा आंसर? सर जी दो, दो चार, दो छः, दो आठ, आर इक्वल टू हो गया आठ ओम, कोई दिक्कत नहीं है सर। अब देखो, अब हम थोड़ा समांतर क्रम ले लेते हैं, समांतर क्रम भी आता होगा। जैसे मान लीजिए ये है और ये है, ठीक है, और कुछ इसको हम ऐसे कर दिए, ये ए है ये बी है। धारा यहाँ जैसे जाएगी, धारा आप भेज ही देना स्टार्टिंग से, यहाँ जाएगी तो यहाँ कंफ्यूज हो जाएगी, आधा इसमें चली जाएगी, आधा इसमें चली जाएगी, और फिर यही चीज़ें आके यहाँ मिल जाएगी, यही तो होगा। तो अब मान लीजिए ये दो है, ये दो है, ये भी दो है। अब क्या करेंगे, देखो कभी भी दो तार हो या तीन तार हो या बहुत बड़ा तार हो, तो सबसे पहले हम अटैक किस पे करेंगे, समांतर क्रम पे करेंगे। तो ये कौन सा क्रम है, समांतर क्रम। क्यों? क्योंकि धारा बट गई या दो तार है, तो इसको हम चपका देंगे, इसे चपका देंगे। अब चपकाएंगे कैसे, देखो एक बटे आर इक्वल टू क्या होता है, एक बटे दो प्लस एक बटा दो। यहाँ हम एक बटे आर डैश लेते हैं ना, इसका, इसका प्रतिरोध हम निकाल लेते हैं। इस तार को जो हम चपकाएंगे तो एक बड़ा का रेजिस्टेंस आएगा, है ना। तो इसको हो जाएगा दो बटा दो, काट देंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटा एक। तो आर डैश का उल्टा करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक आएगा, कोई दिक्कत नहीं है सर। अब देखो मैंने क्या किया, इस सबको चपका के एक नया रेजिस्टेंस आ गया, कितना, एक, एक ओम का। और इधर कितना है सर, दो ओम का, यहाँ ए है यहाँ बी है। अब आप इसका निकालने में तो एक्सपर्ट है सर जी, आर इक्विवेलेंट होता है one plus two equal to three ohm, answer आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब चले, अब थोड़ा हम आपको बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन लेते हैं, खूब झकास झकास क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन ये है, आप इसको देखेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन कंफ्यूज होने वाली बात ये नहीं है। इसका मतलब क्या है सर, ये इसका मतलब है ये तार इसको कभी टच नहीं करेगा, और टच नहीं करेगा तो मतलब धारा कंफ्यूज नहीं होगी। अब बताओ अगर इसको तार को हम ऐसे कर दें और ऐसे पूरा खोल दें तो एक तार है ना, अब देखो धारा जाएगी कहीं रुकेगी नहीं, कहेगी हम तो बहुत अच्छी बात है, अरे वाह हम तो चले आए, जहाँ से गई थी वहाँ चली आई, धारा कभी कंफ्यूज नहीं हुआ। तो धारा अगर कंफ्यूज नहीं हुआ तो कौन सा क्रम सर ये श्रेणी क्रम। आंसर क्या हो जाएगा, पाँच दो सात, सात दो नौ, नौ एक दस, दस बारह आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छी बात है सर जी, का तो बहुत आसान आसान है सर जी, अब बड़ा बड़ा दीजिए। अच्छा भैया लो ये भी हम तुमको दे देते हैं, ये एक क्वेश्चन हम आपको ऐसे देते हैं, ठीक है, ये दो, ये दो, ये दो, ये दो, ठीक है। ऐसे आपको क्वेश्चन दे देगा और आपसे पूछेगा कि इसका तुल्य प्रतिरोध बताइए, या आप ये मत सोचिएगा सर जी आपको दो से बहुत लगाव है क्या, आप हमेशा दो लिख रहे हैं, भैया तीन लिख लो कोई दिक्कत है नहीं है, और यहाँ भी तीन लिख लो, ठीक है, हाँ सर ठीक समझ गए सर। अब अगर कोई पूछे कि इसका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, हाँ सर जी ये तो बढ़िया क्वेश्चन है, सिंपल सी चीज़ है यार, आई भेज दो, आई जैसे यहाँ जाएगा तो ऐसे कंफ्यूज, इसमें चला जाएगा आधा और आधा इसमें चला जाएगा। अब मान लो जो धारा यहाँ गई है वो यहाँ से यहाँ तक तो नहीं बटेगी ना, यहाँ से यहाँ तक नहीं बटेगी ना। अब इस तार को अगर हम इसे सीधा कर दें तो ये एक के तार है ना, मतलब एक तार है तो श्रेणी क्रम, तो दो दो चार हो गया, मतलब हम आर डैश का मान ले लिया दो प्लस दो इक्वल टू हो गया चार। अब यहाँ भी जो धारा गई है यहाँ से यहाँ तक वो भी तो तीन प्लस तीन छः हो गया, तो इसको हम आर डबल डैश लेते हैं, तीन प्लस तीन इक्वल टू क्या हो जाएगा छः ओम। अब हम इस डायग्राम को थोड़ा इधर एक सही से बना लेते हैं कि हमारा जो डायग्राम बना कुछ इस तरीके से बना, देखो एक हो गया और ये आ गया मान लो दो हो गया, ऐसे मिलके। अब इसको कौन नहीं लगा पाएगा, इसको तो आप लोग एक्सपर्ट हो गए हैं, इसको हो गया छः, ये हो गया चार, यहाँ एक बैटरी है, तुल्य प्रतिरोध आप नहीं निकाल पाएंगे। सर जी तो बहुत आसान हो गया, ये तो बचपन में सीखे थे। तो आंसर क्या होगा, एक बटे आर इक्विवेलेंट इक्वल टू होता है एक बटे चार प्लस एक बटा छः। चार और छः का लासापा अगर नहीं आए तो छः का नम छः और चार एक नम चार, छः चौक चौबीस, छः चार दस बटा आ गया चौबीस, उल्टा कर देंगे तो आर इक्विवेलेंट का मान आ जाएगा सर जी चौबीस बटा दस, एक जीरो एक जीरो लगा के दस मिनट लगा देंगे आंसर, कोई दिक्कत नहीं है सर। बस इससे ज़्यादा आपको हाई लेवल का क्वेश्चन नहीं पूछेगा वो, अगर एक क्वेश्चन पूछ भी लेगा तो चलो हम एक लेवल का और दे देते हैं, थोड़ा हाई लेवल हो जाएगा एकदम। तो एक क्वेश्चन ये है कि आ, चलो थोड़ा चतुर्भुज वाला करा देते हैं, ये क्वेश्चन आपका बहुत हाई लेवल हो जाएगा। ये क्वेश्चन बारह में है, खैर आप ही को करा दे रहे हैं। ये है भैया, ये ए बी सी डी, मान लीजिए दो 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 दो, ऐसा मत बोलिए, आपत्ति मत करिए सर आप दुई से बहुत लगाव है क्या? दुई से लगाव नहीं है बाबू, इसलिए दो लग रहे हैं क्योंकि ये थोड़ा आसान हो जाएगा, जल्दी लगा देंगे। बाकी आपको जोड़ घटाना गुणा भाग तो आता है होगा। अब आपसे क्वेश्चन पूछा है कि ए व बी के बीच, ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध बताइए, तुल्य प्रतिरोध। या क्वेश्चन पूछ ले, पहला क्वेश्चन इसी में मैं दो दो क्वेश्चन करा रहा हूं। दूसरा क्वेश्चन पूछ ले कि ए सी के बीच, ए सी के बीच, एसी कूलर नहीं भैया, ए सी के बीच तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, तुल्य प्रतिरोध क्या होगा सर बता दीजिए हमको। ठीक है बाबू, मैं आपको बता देता हूं, ध्यान से सुनो। क्वेश्चन जिसका पूछा जाए, जैसे यहाँ ए बी का पूछ रहा है, यहाँ ए सी, तो हम पहले ए सी का बता दे रहे हैं। जिसका पूछा जाए उसको आप डिस्टर्ब नहीं करेंगे, उसको आप वैसे कोई से छोड़े रहेंगे। तो ए सी पूछा है ना, तो ए सी को हम ऐसे लास्ट तक ऐसे बने रहेंगे, हम तुम्हारे जिंदगी भर साथ देंगे और जब मौका आ जाएगा तो ठंगा दिखा के भाग जाओ। देखो एसी, एसी को हम ऐसे छोड़ देंगे क्योंकि उसको हम नहीं टच करेंगे, ठीक है। अब देखो, अब धारा यहां से जाएगी, यहां पे जाएगी, कहीं कंफ्यूजन नहीं होगी, खाना पी के यहां चली आएगी। मतलब यहां से यहां तक एक तार है बाबू, जब एक तार है तो कौन सा क्रम सर जी, श्रेणी क्रम। तो आर डैश ले लो, आर डैश इक्वल टू क्या होगा, दो प्लस दो और दो मिलके दो हो जाते हैं चार, ये हो गया ओम, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब यहां से एक तुल्य प्रतिरोध आ गया चार ओम का, कोई दिक्कत नहीं है गुरुजी। मैंने क्या बोला, जिसका पूछा जाए उसको आप टच नहीं करेंगे। अब फिर इस पे आओ, अच्छा जो धारा इसमें जाएगी वो धारा क्या इसमें बटेगी? नहीं बटेगी सर। तो ये कौन सा क्रम सर, श्रेणी क्रम। तो R double dash equal to हो जाएगा दो प्लस दो इक्वल टू चार ओम। मतलब ए से यहाँ पे एक ओम गया, वो भी उसका मान हो गया चार ओम, और इसका मान है दो ओम। बाबू अब आप इसका नहीं निकाल पाओगे, ये तो सर जी बचपन में खेल चुके हैं कि एक बटे आर इक्विवेलेंट मतलब तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, समांतर क्रम में है तो एक बटे चार प्लस एक बटा दो प्लस एक बटे चार, और चार दो चार का लासापा कितना होता है सर जी, चार होता है। यहाँ एक दो दूना दो प्लस एक, ये हो जाएगा चार बटे चार, काटेंगे तो आ जाएगा एक ओम। तो आर इक्विवेलेंट को जब हम उल्टा करेंगे तो आएगा एक आंसर, कोई दिक्कत नहीं है सर। अब क्वेश्चन ये पूछ ले अगर कि ए बी के बीच तुल्य प्रतिरोध कितना होगा, तो ये तो और जबरदस्त क्वेश्चन है बाबू, चलो वो भी बता देते हैं आपको।
देखो अब कह रहा है ए बी के बीच, तो मैंने क्या बताया, जिसका पूछा जाए उसको आप कभी छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो टूट जाता है। ये ए है या बी है, ठीक है। जिसको पूछा जाए उसको हमेशा अंतिम तक रखे रहो, हमेशा। अब मैंने इसको लिख दिया, अब धारा इसमें जाएगी, इसमें जाएगी, तो पहले धारा जब इसमें जाएगी बाबू तो यहाँ तक श्रेणी क्रम मैं आपको बता दिया, लिख लेना। तो ए से डी तक गया, देखो ये सी लिख ले रहा हूँ पहले, यहाँ सी है ना, और यह गया, ये हो गया कितना आ गया, दो दो चार, और ये हो गया दो, ऐसे कुछ है, और यहाँ पे भी एक जॉइंट है, ठीक है। अब देखो इन दोनों तार को मैं चपका लेता हूँ ऐसे, तो ये कौन सा क्रम है, समांतर क्रम है। तो एक बटे चार प्लस एक बटा दो, एक बटे चार प्लस एक बटा दो कितना आएगा, लासा पाँच चार, एक प्लस दो कितना आएगा, तीन बटे चार, उल्टा करेंगे तो चार बटे तीन आएगा। मतलब अब मैं इसको ऐसा अगर चपका लूँ तो हमारा परिपथ कुछ इस तरीके से होगा, ये हो गया दो, ये दो। अब देखो इसको अगर मैंने ऐसे चपका लिया तो कितना आया था अभी, तीन बटा दो आया था, कितना आया था, तीन बटे चार आया था, तीन बटे चार आया था ना अभी यहाँ पे। हाँ देखो एक बटे चार प्लस एक बटा दो, तो उल्टा करेंगे तो चार बटे तीन आया था, यही तो आया था, दो तीन चार, चार बटे तीन आया था, ठीक है। तो यहाँ पे एक चार बटे तीन आ गया, और ये बिंदु मान लो सी है, और यहाँ से एक है, ये मान लो दो ओम है, क्योंकि दो ओम है, ठीक है। अब यहाँ से जो धारा जाएगी ये भी देखो आपस में कौन सा क्रम बना लिए सर, ये तो श्रेणी क्रम बना लिए। श्रेणी क्रम का फार्मूला क्या होता है सर जी, वैसे जुड़ जाएगा, प्लस दो बटा एक, जोड़ेंगे तो क्या होगा, चार एक नम चार, तीन दूना छः बटे तीन है, कितना होगा, छः तीन छः चार दस बटा तीन हो जाएगा। मतलब अब हम इसको अगर जोड़ लिए तो हमारा जो परिपथ बना पूरा टोटल, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये कुछ इस तरीके से बना, ठीक है, क्योंकि इनको मैंने जोड़ लिया तब एक प्रतिरोध में कन्वर्ट हो गया दस बटा तीन। अब ये किस क्रम में है, ये समांतर क्रम में है, तो एक बटा आर इक्विवेलेंट इक्वल टू होता है एक बटा आर वन, मतलब दस बटा तीन, तीन ऊपर चला जाता है, ये हो गया, प्लस एक बटा are to, एक बटा दो, दस और दो का लासापा दस, तीन पाँच, कितना होगा आठ बटे दस। उल्टा करेंगे आर इक्विवेलेंट का तो दस बटे आठ आएगा, ओम कर देंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आता है जब हम लोगों ने प्रतिरोध पढ़ चुका, उसका हम लोगों ने क्वेश्चन देख लिया, प्रतिरोध देख लिया। अब सर आता है कि सर ये जो प्रतिरोध है ना, ये किस किस बातों पर डिपेंड करता है, कहाँ कहाँ डिपेंड करता है गुरुजी। तो देखो प्रतिरोध हमारा जो होता है वो डिपेंड करता है लंबाई पर। किस पर डिपेंड करता है, लंबाई पर। जैसे आप कभी-कभी देखे होंगे कि हमको अगर नज़दीक लाइट ले जाना है तो वहाँ लाइट हमारा बहुत सही चलता है, लेकिन वही तार अगर हम बहुत लंबा बहुत दूर तक ले जाएं तो हमारा जो लाइट जलती है ढेबरी जैसी जलती है। ढेबरी मतलब जानते हो ना, बहुत डीम जलती है, बहुत स्लो लाइट। तो इससे ये पता चला कि ज़्यादा दूर बढ़ा दिए मतलब रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया, रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया तो विद्युत धारा हमको कम मिलेगा, मतलब वहाँ हमारा लाइट स्लो चल रहा है, समझ गए ना। इसीलिए हमारा जो प्रतिरोध है वो लंबाई पर डिपेंड करता है। लंबाई जितना बढ़ाएंगे प्रतिरोध उतना बढ़ेगा, है ना। मतलब लंबाई हम जितना बढ़ाएंगे धारा मतलब हमको लाइट बहुत कम मिलेगी, समझ गए। और दूसरा है कि हमारा जो विद्युत प्रतिरोध है वो डिपेंड करता है एरिया पर, लेकिन वो व्युत्क्रमानुपाती। इसका मतलब ये हुआ, एरिया मतलब जिसका क्षेत्रफल निकलना, छोटा इसे चौड़ाई पृष्ठ। अगर हम एरिया बढ़ाएं तो प्रतिरोध घटता है। हाँ, एरिया अगर बढ़ाएं तो, अच्छा एरिया और लंबाई से क्या मतलब है बाबू, ध्यान से सुनो। एरिया मतलब जैसे ये छोटा था ना, अब यही इतना बड़ा अगर हम तार ले लें पतला तो इतना बड़ा आएगा, और एरिया अगर हमको करना है तो छोटा में आ जाएगा। मतलब अगर हम एरिया बढ़ाते हैं तो प्रतिरोध हमको कम मिलता है, एरिया बड़ा कर दिया तो प्रतिरोध हमको कम मिलेगा, लेकिन वही एरिया आप घटा दो तो प्रतिरोध हमको ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। अब इन दोनों को जब हम मिलाते हैं तो आर आर दोनों ओर है, इधर भी है प्रोपोर्शनल, ये एल अपॉन ए हो जाता है। जब ये प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटता है तो एक कांस्टेंट आता है जिसका नाम होता है रो एल बाई ए, ठीक है। इस रो को हम कहते हैं प्रतिरोधकता। क्या कहते हैं? प्रतिरोधकता। और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। इस रो को क्या बोलते हैं? प्रतिरोधकता। तो रो इक्वल टू क्या हो जाएगा, इस ए का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा आर ए, एल को नीचे आ जाएगा तो आर ए बाई एल हो जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट इसका आपसे क्वेश्चन एक नंबर का पूछ लेगा तो इसका मात्रक क्या होता है, तो ओम का मात्रक होता है, आर का मात्रक होता है ओम, इसका मात्रक होता है मीटर स्क्वायर, और लंबाई का मात्रक होता है मीटर। तो एक मीटर से एक मीटर कट गया तो हमारा जो आंसर आ गया वो भैया आ गया ओम मीटर। प्रतिरोधकता का जो मात्रक होता है वो ओम मीटर होता है, कोई दिक्कत नहीं है सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। हो गया कितना मिनट? देखिए एक क्वेश्चन है, दिए गए पदार्थ के किसी एल लंबाई तथा ए मोटाई के तार का प्रतिरोध चार ओम है, इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा? मतलब ध्यान से सुनो, हमारा दो तार है, प्रथम और द्वितीय।
दिए गए पदार्थ के किसी एल लंबाई, मतलब जो पहला तार है ए मोटाई के तार का प्रतिरोध चार ओम है। हमारा जो पहला प्रतिरोध है इसका मान लो आर वन, इसका जो प्रतिरोध है वो चार ओम है। वो आर इक्वल टू होता है, अगर देखो कोई पदार्थ है, अगर सेम पदार्थ है तो उसकी प्रतिरोधकता सब में सेम होती है, ठीक है। तो इसकी प्रतिरोधकता मान ला रो है तो फार्मूला क्या होता है, रो एल बाई ए, यही तो होता है। हाँ सर यही होता है। और इसका आर वन कितना है, चार ओम है, ठीक है। अब कह रहा है इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा, मतलब द्वितीय तार, मतलब पदार्थ तो वही है, अब तार की क्वालिटी बढ़ा दिया। देखो इसकी जो लंबाई थी अभी तक तो ये इतना लंबा था, मानो एल लंबाई का, अब इस तार को घटा दिया, मतलब एल बाई टू हो गया, मान लो एल बाई टू हो गया। इसकी मोटाई पहले ए थी, अब क्या हो गई टू ए, ठीक है। लेकिन उसकी प्रतिरोधकता वही सेम रहेगी, क्यों? क्योंकि वही पदार्थ है। देखो यहाँ जो पदार्थ था वही पदार्थ यहाँ है, इसकी बदला क्या है, एरिया और लेंथ बदली है। तो यहाँ are to पूछ रहा है कि तब are to कितना होगा, तो are to equal to क्या होता है, रो एल बाई ए, लेकिन यहाँ एल बाई टू है और ए का मान है टू ए, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है सर। ये दो नीचे आ जाता है तो ये हो जाता है रो वन बाई फोर, क्योंकि दो दूना चार एल बाई ए है ना। और इसको अगर हम कुछ इस तरीके से लिखें कि are to को हम एक बटा चार इधर कर लिए और इधर हो गया रो एल बाई ए, है ना। लेकिन आप लोग जब इसको गौर से देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि इसका मान तो चार दिया है, इसका मान कितना दिया है, चार ओम दिया है। तो आप क्या करिए, इस are to को एक बटा चार गुणे यहाँ पे चार लिख दीजिए, समीकरण नंबर एक मान लीजिए और यहाँ लिख दीजिएगा समीकरण एक से इसका मान निकाल चुके हैं सर, यहाँ रख दिए चार, तो इसको काट देंगे तो are to का मान आ गया एक ओम। ये हो गया हमारा आंसर हो गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब हम आपको एक लास्ट टॉपिक बताते हैं जिसका नाम होता है शक्ति। अब किसी का नाम शक्ति है तो उसका बातें अलग है भैया। शक्ति यहाँ हम पावर को लेंगे कि पावर मतलब शक्ति क्या होती है, ठीक है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि शक्ति क्या होती है, ठीक है। शक्ति पावर क्या होता है, देखो कार्य करने की क्षमता, कार्य करने की क्षमता को हम शक्ति कहते हैं। कार्य करने की क्षमता को हम क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं। अब भाई बहुत ज़्यादा जिसके पास शक्ति होगी वो बहुत कम समय में बहुत कम ज़्यादा काम कर देगा, जिसके पास ज़्यादा शक्ति रहेगा वह कम समय में ज़्यादा काम करेगा, यही तो होता है।
P बराबर W by T, P बराबर W by T, ये होता है हमारा शक्ति का फार्मूला होता है। इसका डेफिनेशन कोई पूछ ले तो क्या होगा, कार्य करने की दर को क्या बोलते हैं, शक्ति। कार्य करने की दर को क्या बोलते हैं, शक्ति। इसका जो मात्रक होता है वो होता है, देखो W का मात्रक जूल प्रति, समय का मात्रक सेकंड। लेकिन इसका अगर एक एसआई यूनिट लिया जाए तो P का मात्रक होता है वाट। P का मात्रक क्या होता है, वाट होता है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब आपसे अगर कोई क्वेश्चन कह दे कि एक तार है, इस एम्पियर मान लो पाँच एम्पियर को ले जाने में दो जूल कार्य करना पड़ता है और तीन सेकंड में, तो बताइए उसकी शक्ति कितनी होगी। तो भैया आई से कोई लेना देना नहीं है। P बराबर क्या हो जाएगा, P बराबर होता है W by T, तो W का मान है दो और इसका मान है तीन, ये हो गया वाट, ये हो गया आंसर, कोई दिक्कत नहीं है सर। फिर एक आता है सर ये उष्मीय प्रभाव क्या होता है, हीट तक, इसका सर जी उस धारा का हीट से क्या कनेक्शन है। तो बाबू आप लोगों ने कभी-कभी घरों में देखा होगा, कभी-कभी शॉर्ट सर्किट हो जाती है। गुरुजी इसका मतलब लाइट कभी-कभी जब फॉल्ट हो जाती है या तार कहीं एक दूसरे पर टच कर जाते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा कि पूरा शॉर्ट कर जाते हैं, पूरा जल जाते हैं और वहाँ से मतलब धुआं बदबू आने लगता है। तो हम क्या कहते हैं, तार जल गया, लेकिन वहाँ शॉर्ट सर्किट हो गया। मतलब अब जब उसको आप टच करेंगे तो देखेंगे बहुत तेज़ गर्म हो जाता है, हीट आ जाती है। मतलब कि विद्युत धारा से क्या हो गया, उत्पन्न हीट उत्पन्न हो गया, उष्मा हो गया, और यही प्रभाव कहलाता है विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव कहलाता है कि विद्युत धारा के कारण उस तार में उष्मा उत्पन्न हो जाना विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव कहलाता है। H बराबर डिनोट करो, H बराबर होता है वी आई टी. H बराबर क्या होता है, वी आई टी. या यहाँ हम H को अगर W भी ले तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और अगर हम P का मान लें कि सर ये अगर हमारा मान लीजिए उष्मीय शक्ति दिया हो, उष्मीय शक्ति भी दिया हो, तब उस केस में पावर का फार्मूला क्या होगा। तो P बराबर क्या होता है, W by T, यही तो होता है। अब W का मात्रक क्या होता है, वी आई टी, W का फार्मूला वी आई टी और बटे T, T से T cut गया, तो P का एक फार्मूला और आ गया वी आई, लो P का एक फार्मूला और निकल गया वी आई। P का मात्रा क्या होगा, वही वाट होगा। तो अगर आपको क्वेश्चन में I दिया है, वोल्ट दिया है, तो आप P निकाल सकते हैं, W दिया है, T दिया है, तो आप W निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये चैप्टर यहीं पे समाप्त होता है। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद, जय भारत।